सब्सक्राइब करें HVAC guideline channel को और साथ दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।
हेलो दोस्तों, कैसे हो? आज हम लोग Fan Coil Unit के बारे में जानेंगे। ये बहुत ही अच्छा टॉपिक है, ठीक है। Fan Coil Unit में क्या-क्या होता है, ये काम कैसे करता है, कौन-कौन सा पार्ट किधर कनेक्ट होता है, ये सब के बारे में हम लोग आज जानेंगे, जिसको हम लोग शॉर्ट में FCU भी बोलते हैं। ओके, फर्स्ट रहता है आपका cooling coil. ये रहा आपका cooling coil, ये रहा आपका cooling coil, ये रहा आपका cooling coil. ओके, इसको हम लोग बोलते हैं कूलिंग, cooling coil. ओके, ये है आपका chill water supply line. Okay, ये आपका चिल वाटर सप्लाई लाइन। यहाँ से आपका चिल वाटर हमेशा नीचे से दिया जाता है। इसका भी एक रीज़न है, ताकि आपका जो coil है हमेशा फुल रहे। अगर आप ऊपर से चिल वाटर सप्लाई दोगे तो आपका coil हम फुल नहीं रहेगा, प्रेशर से प्रेशर ज़्यादा क्रिएट होगा और आपका चिल वाटर जल्दी आपका आउट हो जाएगा। ओके, तो हमेशा चिल वाटर नीचे से दिया जाता है ताकि वो पूरा coil को फिल करते हुए आउट हो। Okay, chill water supply line उसके जस्ट बाजू में कनेक्ट होता है, इसको हम लोग बोलते हैं गेट वॉल। ओके, इसको हम लोग बोलते हैं गेट वॉल। गेट वॉल के बाजू में कनेक्ट होता है, उसके जस्ट बाजू में वाई स्टेनर। वाई स्टेनर ये क्या होता है? ये फिल्टर होता है। ये वाई स्टेनर ये चिल वाटर लाइन को फिल्टर करता है। जो भी कचरा रहेगा, जो भी डस्ट रहेगा, जो भी कचरा पार्टिकल रहेगा वो coil में नहीं जाने देगा, क्योंकि अगर वो coil में गया तो coil को ब्लॉक कर देगा। इसके लिए स्टेनर हम लोग यूज़ करते हैं। उसके जस्ट बाजू में कनेक्ट होता है ड्रेन लाइन।
ड्रेन ड्रेन लाइन। और उसके जस्ट ऊपर में जो जिसमें जहाँ पे ये हैंग होता है, जहाँ से ये चिल वाटर पाइप कनेक्ट होती है, उसको हम लोग बोलते हैं वहाँ पर यूनियन। अभी चिल वाटर गया, आपका कनेक्ट है गेट वॉल, उसके बाद वाई स्टेनर, उसके बाद ड्रेन लाइन, उसके बाद आपका यूनियन है। यूनियन से कनेक्ट होता है cooling coil. आपका cooling coil देखो ये है। सपोज यहाँ पर आपका चिल वाटर का टेम्परेचर सिक्स डिग्री सेल्सियस है, आपका सिक्स डिग्री सेल्सियस आपका चिल वाटर में चिल वाटर सप्लाई हुआ, जो कि आपके जो आपका रूम टेम्परेचर है वो ज़्यादा है, और ये coil क्या करेगा, आपके रूम के हीट को एब्जॉर्ब करेगा, जिससे इसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा। उसके बाद ये आउट होगा, आउट भी सेम सेम चीज़ कनेक्ट रहेगी इसमें। ये रहा आपका यूनियन, ओके, ये रहा आपका यूनियन। उसके बाद यूनियन के बाद एक यहाँ पर इसको हम लोग बोलते हैं two way actuator valve, two way actuator valve होता है, ओके। उसके बाद इसके जस्ट बाजू में ही आपको आपको मिल जाएगा एक, इसको हम लोग बोलते हैं D R V, D R V double regula double regulating valve, okay, D R V. उसके बाद सेम इधर कनेक्ट होता है आपका gate valve, gate valve connect होता है। यहाँ पर एक बाईपास लाइन भी होती है, ये मैं देना भूल गया। ये बाईपास लाइन में भी एक यहाँ पर गेट वॉल होता है, ओके। ये रहा चिल वाटर रिटर्न लाइन, ठीक है, चिल वाटर रिटर्न लाइन ये इधर था, इधर है। चिल वाटर रिटर्न में आपको सिक्स डिग्री अगर आपका सप्लाई है तो eight degree to nine degree आपका मिलेगा इधर।
एट डिग्री, हाँ एट डिग्री सेल्सियस आपको रिटर्न में वाटर का टेम्परेचर मिलेगा। सिक्स डिग्री, डिग्री आपका सिक्स, सिक्स डिग्री सेल्सियस आपका चिल वाटर सप्लाई लाइन में है, आपका cooling coil में गया, cooling coil आपके रूम को हीट को एब्जॉर्ब किया, उसके बाद उस रिटर्न लाइन में गया, रिटर्न लाइन में आपका यूनियन, यूनियन कनेक्ट है, टू वे एक्चुएटर वॉल है, डीआरवी डबल रेगुलेटिंग वॉल है, उसके बाद गेट वॉल है, उसके बाद chill water return line. Okay, एक बाईपास लाइन होती है, बाईपास लाइन इसलिए दी जाती है जैसे कि हम लोग को इसका कुछ मेंटेनेंस करना है तो, और ये गेट वॉल और ये गेट वॉल, ये दोनों को अगर हम लोग क्लोज कर दिया, अगर हम लोग इसको ओपन किया तो ये चिल वाटर यहाँ से आपको बाईपास हो जाएगा, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं बाईपास लाइन, बाईपास लाइन। ये दोनों गेट वॉल को हम लोग क्लोज किया, इसको ओपन किया तो ये चिल वाटर यहीं से बाईपास हो जाएगा, इसलिए हम लोग यूज़ करते हैं। यहाँ पर प्रेशर क्रिएट नहीं होना चाहिए अगर हम लोग ये दोनों वॉल बंद किया तो। डबल रेगुलेटिंग वॉल इसलिए हम लोग यूज़ करते हैं कि सिस्टम में कितना प्रेशर जाना चाहिए वो मेंटेन करता है आपका डीआरवी, कितने प्रेशर से वाटर इन होना चाहिए और आउट होना चाहिए, ये, ये आपका डिसाइड करता है डबल रेगुलेटिंग वॉल। उसके बाद two way actuator valve only, अगर यहाँ से इसको क्लोज कर दिया तो यहाँ से चिल वाटर आपका सप्लाई बंद हो जाएगा, इसलिए हम लोग यूज़ करते हैं। यही आपका मेन कंट्रोल है, टू वे एक्चुएटर वॉल, यही मेन आपका कंट्रोल यही है। ओके, अभी हम लोग इसका नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे इसका वायरिंग डायग्राम, इसका कंट्रोलिंग कैसे किया जाता है, वो सब के बारे में जानेंगे। Thank you for watching, please subscribe my YouTube channel.